हैलो वीवर्स देखिए मुझे थोड़ा जुकाम हो रहा है और दूसरी बात ये मैं वीडियो जो डाउन आप अप लोड कर रही हूँ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो और थैंक यू गोड नहीं बोलते हो थैंक यू गोड तो लिखा करो ना मैसेज में तांकि आप लोगों के लिए रीडिंग होती है आप लोग थैंक यू भी नहीं बोलते हो गोड को भगवान को अल्ला को थैंक यू तो बो वर्स अब इसके आगे तो निकालने кी जरूरत ही नहीं, वह भी आपके उत्ना ही मिस कर रहे हैं जतना आप मिस कर रहे हो लेकिन वह आपको ब्लोक करके बैठे हों हैं, लेकिन पयार आप लोगों का। सच्चा है सोलमर्ट जैसा connection है बेशे को उपर से आपको block करके दिखा रहे हैं अंदर से दिल से वो आपको बहुत याद कर रहे हैं और जैसे आप उनको प्यार करते हो ऐसे ही वो भी आपको प्यार करते हैं हो सकते है कुछ कर्मा का चक्कर हो जो आप अलग हैं तो एक काड और ले लेते हैं ये काड ले लेते हैं और देखिए वो आपकी तरफ आ रहे हैं और बहुत स्पीड से आ रहे हैं जैसे उन्होंने ब्लॉक किया हुआ था आप वो भी आपको मिलना चाहते हैं वो आपको बहुत मिस्स कर रहे हैं वो भी आपको मिलने के लिए आ रहे हैं और वो जरूर मिलने आएंगे आपको यह 110% है कि वो आपको मिलने आएंगे ही आए और देखिए मैं करमा की बात कर रही थी ना अभी और देखिए करमा का इकाड आ गया ये जो है ना Wheel of Fortune ये हमारे पिछले जन्मों का जो चक्र है ना जो करम दूरे रहे थे जो एक दूसरे के साथ करम पूरे नहीं हुए थे देखे मैंने काड़ तो नहीं देखे ना आपके सामने मैंने आपके सामने देखा और आपके सामने ही आगया Wheel of Fortune तो ये जो ये स्टोरी चल रही है ना ये पिछली लाइफ से ही चल रही है ये Soulmate का काड़ है ये दर लवर Soulmate का काड़ है आप ये देख सकते हो सबसे पहला काड़ ही ये निकल गया था आप उनको मिस कर रहे हैं ब्लोक वो करके बैठे हुए हैं और लेकिन आपको मिलना भी आना चाहते हैं और वो आपको बहुत जल्दी मिलने आएंगे क्योंकि आपको ये जो समय का पईया था ना ये दोनों का हो चुक है पूरा ये जो अलग होना था ये समय पूरा हो चुक है और अगर वो किसी परेशानी में आना तो वो है उनकी माता जी माता जी है ये थर्ड पार्टी है जो भी है थर्ड पार्टी में जाता है उनकी माता जी है मुझे ये लग रहा है क्योंकि ये थोड़ी एजीड है जिनसे वो बहुत डरते हैं जिनसे वो बहुत डरते हैं लेकिन वो आपको मिलना भी आना चाहते हैं ये दिखी ही है हमारे पास आगया Knight of Swords तो ये यही दिखाता है कि वो आपसे मिलने आना चाहते हैं ये जो समय का चक्र चल रहा था ना ये समय का चक्र चलना ही था ये सब कुछ होना ही था जो ये भी हो गए आप लोगों के बीच में ये होना ही था और अभी हम देख लेते हैं कि बहुत जल्दी वो कब अब तक आ जाएंगे विसे नाइस और सौर गया तो एक्शन का कार्ड तो आई गया था छोड़के जैसे गया है ना उदास वो भी है खुश वो भी नहीं है क्योंकि ये चंदर ग्रैन लगा हुआ था और ये आपके जिंदगी में होना था होना तो था ही क्योंकि वही लोग फॉर्चिन आ गया था तो होना ही था ये तो होके रहना ही था लेकिन पक्की बात है कि अगले एक हफ़ते के अंदर अंदर वो आपसे मिलने आएंगे ही आएंगे अगले एक हफ़ते के अंदर वो आपसे मिलने आएंगे और जरूर मिलने आएंगे ये पक्कारा टावर तक की आपके बीच में सिच्वेशन आये की रष्टा बेल्को cui का ऐ चुक हम अब लोग तो लोग को भी ना कि आ चुक हुद आए। आप इस काड को देखिए मेजर अर kızımा काड़ काड आएने ने देखिए इसमा आया है मीचे तो गवानने की वहन हो ना पूरी स्टोरी आप लोगों के सामने है सीरियस प्यार था कोई छोटी सी बात पर आप दोनों लगो गए उन्होंने सोचाए ये तो होता ही रहता है ये तो हमेशा मान जाती है ये तो बुरा मानती नहीं तो मैं चला जाता हूँ और उनको ये नहीं पता था आप भी उनको मिस्स करते हो तो आपको लगता है कि वह आ जाए जिन्दगी में और यह देखिए मैंने आप कार्ड उठाया भी आपके सामने सोरी मेरी तबियत खराब है तो यह देख लीजिए यह विक्ट्री का कार्ड गिना जाता है हमारे में तो यह पका वो आपके पास आ रहे हैं और अब आप वैलकम करने के लिए तैयार हो जाओ क्यों के लिए वीडियो भी तो देखते हो न आप लोग तो इसका बमलब आप उनको बहूले तो हो नहीं हो ना आप आप आपको वो बहूले हैं क्योंकि सारे कार्ड मैंने आप लोगो के सामने निकाले हैं वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज थैंक यू गोड बोला करो लाइक किया करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर सची वीडियो चाहिए क्योंकि मैं ऐसे मीठी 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 वीडियो नहीं बनाती हूँ जो कड़वा सच होता हूँ भी बताती हूँ आप लोग मुझे मोटिवेट करें ताकि मैं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड करूँ और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज बताना ओके विस बाय टेक कियर